तो गाइस, जैसा कि आप लोग को पता है कि सोशल मीडिया मेरी ताकत है और सोशल मीडिया के थ्रू ही मैं अपनी बात रख पाती हूँ और आप लोगों तक अपनी बात पहुँचा पाती हूँ। तो जैसा कि आप लोग साइड में एक फ़ोटो देख रहे हैं, एक नेताजी की फ़ोटो है, उनके साथ एक इंसान है, स्काई ब्लू कलर का कुर्ता जिन्होंने पहन रखा है। ये मेरे सो कॉल्ड ससुर हैं, काफ़ी लोग पहचान गए होंगे, काफ़ी लोग नहीं पहचान पाए होंगे, इसलिए मैंने बता दिया। और आप एक फ़ोटो और देख पा रहे हैं साइड में, इनके ऊपर जो मेरे सो कॉल्ड ससुर हैं, इनके ऊपर मैंने केस कर रखा है। 498, 354 जैसी धाराएँ इनके ऊपर लगी हुई हैं, लेकिन नेताजी इनको अपने साथ रखने से बाज नहीं आ रहे हैं। मैं इतनी बार प्रयास कर चुकी हूं इन नेताजी से बात करने की, लेकिन नेताजी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि नेताजी रिश्तेदार हैं मेरे सो कॉल्ड ससुर के, और मैं रिश्तेदार नहीं हूं ना, मैं तो किसकी बेटी हूं ये सब आपको पता है। बस दिक्कत यहां पर है। और नेताजी खिसे आ रहे हैं, मतलब ठीक है, अगर आप किसी को किसी का साथ दे रहे हो, अच्छी बात है, समझ में आता है, तो अच्छी बात उसको समझा दो ना कि आप घर के बड़े हैं, अपना घर संभालिए। ये नेताजी थाने मैनेज कर रहे हैं, था, थाने में फोन कर रहे हैं, कितनी बार मैं चक्कर लगा चुकी हूं थानों थाने में, उसके बाद भी लोग इस तरह मुझे झूठ बोल के कि यहां से आप जाइए, अभी नहीं मिल पाएंगे। और जो विवेचक थे हमारे, उनको भी नेताजी ने फोन किया और उल्टा जो विवेचक था वो मुझसे ऐसे क्वेश्चन कर रहा था, मतलब मुझे ये फील करा रहा था कि मैं आरोपी हूं और क्या कहते हैं जो पीड़ित था, मतलब मैं आरोपी हूं, मैं ये फील कर रही थी, और जो आरोपी हैं उनको पीड़ित वाला फील करा रहा था बिल्कुल। तो लेकिन इन नेता और जो ये व्हाइट कलर की शर्ट में आपको देख रहे हैं, ये नेताजी के पीआरओ हैं, इनसे भी मैंने बात की और एक दो बार मैंने इनको बोला कि आप अपने नेताजी को समझाओ कि मेरे सो कॉल्ड ससुर को समझाएं और ना ही उनका साथ दें और ना ही पुलिस चौकी थाने मैनेज करें। तो इनका कहना था नहीं वो ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं। अरे जब ऐसा कुछ नहीं कर रहे हैं तो जिस पर तीन सौ चौवन जैसी धाराएं लगी हुई है, 498 लगी हुई है, उसको अपने साथ क्यों घुमा रहे हो? उस आरोपी को अपने साथ क्यों घुमा रहे हो, वो भी चुनाव प्रचार में? ये पीले रंग का पटका पहन के ये चुनाव प्रचार करेंगे? जो इंसान अपने घर में चीजें मैनेज नहीं कर पा रहा है, अपने बहू बेटों से बैठकर बात नहीं कर सकता, वो चुनाव प्रचार करेगा? है सिर्फ इसलिए कि वो तुम्हारा रिश्तेदार है इसलिए उसको बिल्कुल ये फील मत कराओ कि वो आरोपी है। सीरियसली तुम कैसे कैसे जनप्रतिनिधि हो, कैसे तुम इस देश की सेवा कर रहे हो, कैसे तुम आम जनता की बात सुनते होगे? मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम सिर्फ आरोपियों का साथ देते होगे, पीड़ित तो साइड में खड़े हो जाते होंगे तुम्हारे यहाँ पे आके। और हमसे बोला जा रहा है कि अगर आपको विधायक जी से मिलना है तो कार्यालय पे आओ। हमने इनकी पुरानी न्यूज देखी है कि अगर इनके कार्यालय पे कोई भी जाकर अपनी बात रखता है तो ये उल्टा उस पर मुकदमा लिखवा देते हैं। तो हम तो अपना सेफ साइड लेके चलेंगे ना। हमने फोन पर इनसे बात करने की प्रयास प्रयास किया, ऐसा तो है नहीं है किसी से फोन पर बात नहीं करते होंगे, अपने जीजा से तो ये बिल्कुल फोन पर बात करते होंगे, तो हमसे क्यों नहीं कर सकते? और ये साथ में घुमा रहे हैं क्योंकि इन लोग को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि इनके दिमाग में तो ये है ना, ये सत्ता के विधायक हैं। अरे ठीक है, आपको अगर जनता ने चुना है तो जनता की सेवा करो, ना कि आरोपियों का साथ दो आप। और मेरे सो कॉल्ड ससुर का तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मैं सारी चीजें वीडियो के माध्यम से ही रखूंगी, मैं वीडियो के माध्यम से ही बताऊंगी, जिसको बुरी लगे वो अपनी आंखें भी बंद कर ले और अपने कान बंद कर ले। नमस्ते। आगे से अगर इस तरह की फोटोज मेरे पास आई, और ये फोटोज मुझे भेजी हैं लोगों ने, मुझे लोगों ने भेजी हैं ये फ़ोटोज़ कि देखिए साक्षी, आपके ससुर नेताजी इनको अपने साथ घुमा रहे हैं। और मैं, मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आती, आज अगर मेरे पिताजी से संबंध खराब है, कोई बात नहीं। कल को अगर संबंध ठीक होते मेरे पिताजी के साथ तो क्या आप इस तरह की चीप हरकतें कर पाते मेरे साथ? बिल्कुल नहीं। और अगर कहीं मेरे पिताजी आपको दिखते होंगे तो किस तरह उनसे नज़रें मिलाते होगे? लेकिन मुझे पता है तुम मिला लेते होगे। दस बार ये चीज़ पता चल चुकी है और हँसते हो, खिलखिला के हँसते हो। आज हंस लो, क्योंकि आज तुम्हारा शरीर चल रहा है। कल को यही चीज़ें तुम्हें खराब लगेंगी और मेरा वो सो कॉल्ड ससुर धन्य है, जो मुझे नीचा दिखाने के लिए, मुझे टारगेट करने के लिए इन नेताजी का सहारा ले रहा है। लेकिन ले लो, मैं भी शांत होके नहीं बैठने वाली, हमेशा गलत का विरोध करूँगी, हमेशा, जहाँ तक हो पाएगा, जितना हो पाएगा। धन्यवाद।